Figure का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Figure का कई तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी कि Figure के बहुत सारे मतलब निकल सकते हैं। एक तो ह्यूमन शेप और फॉर्म को Figure कह सकते हैं, यानी कि किसी व्यक्ति की जो आकृति है या शरीर की जो बनावट है वो कैसी है उसको उसका Figure कह सकते हैं। यानी कि जैसे आप ये कहें कि कलाकार ने कैनवास पर एक सुंदर आकृति बनाई, तो आप कह सकते हैं the artist drew a beautiful figure on the canvas. The artist drew a beautiful figure on the canvas. या Figure जो है किसी नंबर या डिजिट को भी कह सकते हैं, यानी कि जैसे कई बार हम कहते हैं कि फाइव Figure या सिक्स Figure का जो ये डिजिट है या ये नंबर है, ये फाइव Figure का नंबर है, यानी कि पाँच अंकों का नंबर है। तो उस तरीके से नंबर या डिजिट के लिए भी हम Figure कह सकते हैं। जैसे कि आप ये कहें कि अपनी आय दर्शाने वाले आंकड़े लिखिए, तो आप कह सकते हैं write down the figures representing your income. या फिर कई बार पर्सन ऑफ इम्पोर्टेंस और अथॉरिटी को भी Figure कहा जाता है। जैसे कोई हम कहते हैं वो एक पब्लिक Figure है या वो एक बिजनेस टाइकून है, तो वो एक पब्लिक Figure है, तो उस तरीके से भी हम Figure कह सकते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहें कि वह व्यवसाय जगत में एक प्रमुख व्यक्ति हैं, तो आप कह सकते हैं he is a key figure in the business world. He is a key figure in the business world. या किसी आप डायग्राम या इलस्ट्रेशन को भी Figure कह सकते हैं, यानी कि जैसे हम कोई डायग्राम बनाते हैं तो उसको भी Figure कहा जा सकता है। जैसे कि आप ये कहें कि यह ग्राफ समय के साथ विकास के आंकड़े दिखाता है, तो आप कह सकते हैं the graph shows the growth figures over time. The graph shows the growth figures over time. या फिर किसी चीज़ को कंक्लूड करने के लिए या डिसाइड करने के लिए भी आप Figure कह सकते हैं। जैसे कि आप कहते हैं let me figure out this या he can figure out this, यानी कि वो इस चीज़ को का समाधान कर सकता है या मुझे इसका समाधान करने दीजिए। यानी कि जैसे आप ये कहें कि आइए समस्या का समाधान निकालें, तो आप कह सकते हैं let's figure out a solution to the problem. तो इस तरीके से Figure को कई अलग-अलग मीनिंग्स के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।